वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे RR VS DC के बीच जो होगा दोस्तों आईपीएल का मैच, और मैच होगा सवाई मानसिंह जयपुर में। अब देखो ये जो वेन्यू है ना सवाई मानसिंह क्रिकेट स्टेडियम, दोस्तों ये वेन्यू आपको वन साइडेड बैटर्स फ्रेंडली नहीं दिखेगा लाइक अदर्स वेन्यू। यहाँ पे दोस्तों सबके लिए कुछ ना कुछ होता है, बैटर के लिए भी होते हैं, बॉलर्स के लिए भी होते हैं, सबके लिए कुछ ना कुछ होता है दोस्तों इस वेन्यू में। और अगर आप टीम बना रहे हो दोस्तों इस मैच में, सबसे पहले आप बनाओ कि एक ट्राई करो कि एक सेफ सिंपल सॉर्टेड टीम रखो, बहुत ज़्यादा अननेसेसरी रिस्क लेने का इस मैच में कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। डिटेल्स में समझेंगे और इंपॉर्टेंट जो प्लेयर्स है उनको मिस नहीं करने वाले। अगले मैचेस जो रहेगा, मतलब आईपीएल के जो मैचेस रहेंगे या फिर अभी स्टार्ट होगा नेक्स्ट डे से, ये वीडियो जिस दिन देख रहे हो ना उसी दिन से स्टार्ट, ये जिस दिन मैच है उसी दिन से स्टार्ट होने वाला है Nepal A versus Ireland A के खिलाफ सीरीज, टी ट्वेंटी सीरीज, वो हम लोग कवर करेंगे। और भी जो न्यू मैचेस आएंगे इंटरनेशनल और डोमेस्टिक, उनके एक्सक्लूसिव कवरेज अपडेट्स डेमो टीम मैं शेयर करने वाला हूं आपको टेलीग्राम पे। दोस्तों आपको चुनना है टेलीग्राम, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस मैच का एनालिसिस। साढ़े सात बजे मैच इंडियन टाइम स्टार्ट होगा। सवाई मानसिंह क्रिकेट स्टेडियम 160 यहाँ पे ऑन एन एवरेज रन बन जाते हैं। हेड टू हेड में अब तक 27 मैचेस, 27 मैचेस डन, 14 बार बैट फर्स्ट ने विन किया, 13 बार चेजिंग टीम ने विन किया। अगर आप देखोगे हेड टू हेड जब हुआ था इन दोनों के बीच, मतलब एक बराबर का मैच, ठीक है। और ग्राउंड में अगर देखोगे तो 19 बैट फर्स्ट, चेजिंग ने इस ग्राउंड पे ज़्यादा अच्छा किया, 34 टाइम विन किया। और ये नाइट का मैच है, ये चेजिंग बेटर होगा। डे वाला मैच चलो मैं मान सकता हूँ चेजिंग मुश्किल होता है, पिच ड्राई रहता है, नाइट में चेजिंग बेटर होगा, कीप it in mind, ठीक है। सीरीज़ में अब तक छः मैचेस, तीन बैट फर्स्ट, तीन बैट सेकेंड। और मैं जब रिकॉर्ड कर रहा था सीएसके का मैच चल रहा था और उससे पहले सब मैचेस होम टीम ने विन किया। आरआर देखोगे तो अपना पहला जीता, फिर मैचेस दोस्तों आप एक ही मैच खेला, एक ही जीता। इनसे ओपन करेगा बटलर यशस्वी के साथ, one down Samson, Riyan Parag, Shimron Hetmyer, Dhruv Jurel. कुछ ऐसा होगा टीम का बैटिंग ऑर्डर आरआर का। जोस बटलर को ओपन करते हुए दिखेंगे और एज अ प्लेयर आपको लेना है। इस वेन्यू में इनका एवरेज भी बहुत अच्छा है 47 का, इनिंग्स वाइज भी 38 और 34। बट अगर रिसेंट फॉर्म देखोगे दोस्तों इनका आ, थोड़ा सा मुझे लगता है कि ये जिस कैलिबर के प्लेयर है उसके मुकाबले थोड़ा सा डाउन है। और लास्ट ईयर इन्होंने सही में बहुत ख़राब खेला था, सिर्फ 28 के एवरेज से रन। बट ये नाइट का मैच है, मैं ड्रॉप करने को कतई नहीं बोल रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए दोस्तों मैं देखूंगा और भी ऑप्शन और थोड़ा मैचअप देखूंगा, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट मुझे फिलहाल कैप्टन नहीं दिख रहा है। यशस्वी जायसवाल, इसका करंट फॉर्म बहुत तगड़ा है दोस्तों। लास्ट मैच में थोड़ा सा बॉल फंस के आया था, मुझे लगा देख के आउट हुआ था। और इसका करंट फॉर्म आपको पता ही है कैसा है। वेन्यू में भी बत्तीस का एवरेज, बढ़िया प्लेयर है। एज अ प्लेयर बैक करो, कैप भी इस मैच में बना सकते हो। थोड़ा मैचअप देखेंगे, बट डेफिनेटली मैं बटलर से ज़्यादा करेंटली इन्फॉर्म मानता हूँ इनको। और टी ट्वेंटी में ना फॉर्म बहुत ज़्यादा मैटर करता है, सबसे ज़्यादा कुछ मैटर करता है टी ट्वेंटी में तो वो है दोस्तों फॉर्म। फॉर्म सबसे इंपॉर्टेंट है।
संजू स्टार्टिंग के मैचेस में आईपीएल में इनका बहुत अच्छा रहता है इनिंग्स, कैप्टन बना सकते हो, स्पेशली बैट फर्स्ट। इसका एवरेज देखोगे तो फर्स्ट इनिंग्स में थर्टी, सेकंड में इनिंग्स में twenty nine, by default peak है, वेन्यू एवरेज भी ठीक है और इसका इनिशियली आईपीएल के इनिशियल टाइम में ये बहुत अच्छे खेलते हैं, तो कैप्टन जरूर से बना सकते हो। रैन पराग आपको खेलते हुए दिखेंगे उसके बाद 43 और ऑलरेडी संजू ने खुद मेंशन किया था कि ये टू डाउन खेलेंगे और लास्ट मैच में बहुत अच्छा खेला। कैचेस भी ले लेते हैं। अगर आपके पास कोई ऐसे बॉलर है जो एक ओवर डाल रहा है, आपको लग रहा है कि नहीं एक विकेट ले सकता है, तो उसकी जगह इसको ले सकते हो, लाइक रायन अश्विन के जगह अगर आप चाहो तो इसको ले सकते हो, क्योंकि देखो अन्ना जो है ना वो बेसिकली एक विकेट निकालते हैं और कैचेस भी आपको पराग देगा, एक से दो कैच दे सकता है और प्लस आपको बैटिंग से भी पॉइंट्स दे सकता है। तो ये एक विकेट लेने वाले बॉलर की जगह इनको यूज़ आप आराम से कर सकते हो अपने टीम्स में। शिमरन हेटमायर, एक मैच इनका अच्छा जाने दो और उसके बाद से टीम में ट्राई करना। वेन्यू एवरेज 12 का है, बाकी रिकॉर्ड वगैरह कुछ ऐसा है। और रैन पराग का वेन्यू रिकॉर्ड 21 का एवरेज है, strike rate, innings wise average सब कुछ मैं लिख दिया यहाँ पे, बस डिस्क्राइब करने के टाइम पे थोड़ा सा शॉर्ट कर रहा हूँ। जुरेल इस वेन्यू में तीन इनिंग्स में 21 रन बनाया, 36 का एवरेज होता है इनका सेकंड इनिंग्स में। बैटिंग थोड़े से थ्री डाउन कर रहे हैं, स्मॉल लीग के रिस्पेक्ट में सेफ नहीं है और ग्रैंड लीग में रोटेट करना है तो करो, फिलहाल मैं सेफ टीम ही प्रेफर करूँगा। अश्विन एक विकेट ले जाएंगे आपको, अगर आपके पास कोई ऐसा प्लेयर है हिट और मिस है तो उसकी जगह if you one ले सकते हो, एक विकेट निकाल जाते हैं, क्योंकि देखो ओपोनेंट ऑफ स्पिनर है, टारगेट करता है, टारगेट करता है इसको। और अन्ना जो है एक विकेट तो निकाल ही सकते हैं टारगेट जब करेगा ओपोनेंट, और वैल्यू बैटिंग से भी 10-12 रन भी बना सकते हैं अगर बैटिंग मिला तो। वेन्यू में 12 इनिंग्स में 10 विकेट है, ऐसा बहुत महानतम रिकॉर्ड नहीं है इनका। ट्रेंट बोल्ट समा विकेट निकाल जाते हैं और नाइट का मैच है तो मेरा मानना है कि एनी कंडीशन इनको लेके चलो, सेफ रहेगा टीम में, मस्ट पिक प्लेयर रहेंगे दोस्तों। ट्रेंट ट्रेंट बोल्ट चार ओवर में दो विकेट भी है इनका। युजवेंद्र चहल तीन ओवर में एक विकेट और कमाल के प्लेयर है, सबको पता है क्वालिटी वाइज दोस्तों। और स्पेशली अगर चेजिंग में देखोगे तो इनका स्ट्राइक रेट ज़्यादा अच्छा होता है। ड्यू थोड़ा सा देख लेना, ग्यारह इनिंग्स में इस वेन्यू में चौदह विकेट भी है, अच्छा प्लेयर है, बैक कर सकते हो। थोड़ा सा ड्यू देखेंगे, अगर सेकंड इनिंग्स में बहुत ड्यू आ रहा है तो इग्नोर करेंगे, अदरवाइज लेके चल सकते हो, क्योंकि ऋषभ पंत भी है दोस्तों मिड ऑर्डर में, बट हाँ एक वैल्यू प्रोवाइड कर देगा आपको, बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। संदीप शर्मा तीन ओवर में एक विकेट, एक आ, मुझे ऐसा लगता है कि सेकंड इनिंग्स में अगर देखोगे इन्होंने अब तक सात इनिंग्स में चार विकेट निकाला इस वेन्यू में। जब ओपोनेंट इनको मारने का कोशिश करता है ना, ये समहाउ विकेट निकाल जाते हैं, क्योंकि ये एकदम ढीठ बॉलर है, ऑफ स्टम्प के बाहर, ऑफ स्टम्प या तो वाइड लाइन, जो वाइड लाइन होता है ना, वहाँ पे दोस्तों वाइड ईयर का डालते रहेंगे और ऐसे में बैटर्स एक टाइम पे जाके फ्रस्ट्रेट हो ही जाएगा और ये बहुत स्लो भी डालते हैं, ज़्यादा पेस भी नहीं है, तो एक आधा ग्रैंड लीग में रोटेट करके यूज़ करना है देखो, स्मॉल लीग के रिस्पेक्ट में नहीं। आवेश खान चेजिंग में एवरेज ज़्यादा अच्छा रहता है, सॉरी सेकंड इनिंग्स बॉलिंग में चौदह का स्ट्राइक रेट होता है इनका सेकंड इनिंग्स में जब बॉलिंग करता है बंदा। वेन्यू में दो इनिंग्स में तीन विकेट है, if you want use कर सकते हो।
वो नांद्रे बर्गर बॉल फर्स्ट लेना ज़रूरी है क्योंकि ये हाई चांस है कि आपको डेथ में करते हुए दिखेंगे। बॉल फर्स्ट, ठीक है, बॉल फर्स्ट डेथ में करते हुए दिखेगा। इस वेन्यू में एक इनिंग्स तीन ओवर एक विकेट। अपनी bowling Boult, Burger, Ashwin. Death में अवेश, संदीप और अश्विन। ये ओवर्स डिस्ट्रीब्यूशन चेकआउट कर लो। बोल्ट पावर प्ले में डाला था लास्ट मैच में, डेथ में आ सकता है। लास्ट मैच में अश्विन आया था तो कोई स्पिनर सेकंड इनिंग्स में डेथ डालेगा, बट फर्स्ट इनिंग्स में मत सोचो डालेगा। फर्स्ट इनिंग्स में बेसिकली आपको नांद्रे बर्गर, ट्रेंट बोल्ट और संदीप डालने से भी डाल सकता है, जेन्युइनली डेथ ऑप्शन नहीं है। अगर आप यहाँ पे देख रहे हो दोस्तों अगले ऑप्शंस में ये कुछ प्लेयर बेंच में बैठे हुए हैं, चेकआउट कर सकते हो। Shubham Dubey, Tom Kohler, Cadmore, Rovman Powell वगैरह अगर खेलते हैं तो बात अलग है। इतने सारे प्लेयर्स के स्टैट्स एक एक हर मैच में समझाना ज़रूरी नहीं है, कोई खेलता है तो मैं शेयर कर दूंगा टेलीग्राम पे। हेड टू हेड मैचअप बहुत इंपॉर्टेंट है अगेंस्ट शिमरन हेटमायर। बहुत फंसता है ईशांत शर्मा के अगेंस्ट, बट प्रॉब्लम है कि ईशांत शर्मा ना डेथ में बॉलिंग डालेगा नहीं, मिडिल ओवर में नहीं डालेगा, डालेगा तो तीन पावर प्ले में डालेगा, तो दिक्कत नहीं है यहाँ पे। मुकेश 19 बॉल में 31 रन और इंजर्ड भी हो सकता है। मुकेश 19 बॉल में 31 रन एक बार आउट किया है, मुकेश के खिलाफ इसने रन बनाया। कुलदीप के अगेंस्ट थोड़ा बहुत रन बना लिया। खलील के अगेंस्ट बहुत सारा रन है दोस्तों, और खलील के साथ इसका मैचअप इस, इस मैच में होगा, बैटल होगा खलील के साथ। अगर आप देख रहे हो यहाँ पे आपको दिखेगा यशस्वी जायसवाल, जिन्होंने ईशांत के खिलाफ एक बार आउट हुआ है, नोकिया के खिलाफ एक बार आउट हुआ है। ईशान ना दिक्कत दिया है सबको, खेलता है तो डिफेंशियल ले सकते हो। मुकेश ने भी यशस्वी को एक बार आउट किया है। खलील के अगेंस्ट रन आया, कुलदीप के अगेंस्ट रन आया, अक्षर के अगेंस्ट रन आया दोस्तों। रयान पराग बहुत ज़्यादा मैचअप नहीं है, अक्षर के खिलाफ सिर्फ एक बार आउट हुआ है, बाकी किसी के साथ प्योर मैचअप नहीं है। रयान पराग डिफेंशियल बन सकते हैं आपके लिए। रोवमैन पावल देखते हो दोस्तों, आ, शायद ना खेले। जॉस बाटलर इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेगा। नोकिया ने इनको दो बार आउट किया, नोकिया है ही नहीं फिलहाल। कुलदीप ने दोस्तों दो बार आउट किया है बटलर को, और ये एक अच्छा बैटल हो सकता है इस मैच में। और विकेट टेकिंग ऑप्शन भी है दोस्तों कुलदीप, और बट रन भी पड़ता है। मुकेश नौ बॉल सोलह रन पे एक बार आउट किया है। खलील ने दोस्तों बत्तीस बॉल अड़तालीस रन देते हुए एक बार आउट किया है। अक्षर ने बहुत सारा रन कंसीड किया बट आउट नहीं किया बटलर को। संजू वर्सेस देखोगे तो अक्षर यहाँ पे 60 बॉल में 67 रन सिर्फ दो बार आउट हुआ है, कुलदीप एक बार आउट हुआ है। अक्षर का ना फेवर में मैचअप नहीं है, कीप it in mind, बहुत ज़्यादा प्योर मैचअप नहीं है फेवर में। और संजू के भी दोस्तों फेवर में बहुत ज़्यादा मैचअप नहीं है। कुलदीप के अगेंस्ट थोड़ा सम्मान मिला है बट रन बना जाते हैं दोस्तों, समाव ज़्यादा नहीं बनाते, देख के निकाल लेंगे दोस्तों most probably. Leading scorer against Sanju का 26 का एवरेज है, थोड़ा कम, बट बटलर का एवरेज ज़्यादा है। जायसवाल ने 30 का एवरेज से रन बनाया। बॉलिंग से 24 विकेट 21 मैच में अश्विन ने, 18 में 20 चहल, संदीप ने 16 में 19। यस, बोल्ट का देखो 9 इनिंग्स में 14, बेहतरीन रिकॉर्ड है।
अब आते हैं हम लोग डीसी के तरफ। उससे पहले लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को भी शेयर करो और फटाफट से जुड़ जाओ दोस्तों टेलीग्राम, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। डीसी से आपको ओपन करते हुए दिखेगा डेविड वार्नर, मिचेल मार्श के साथ आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। फिर शे होप, ऋषभ पंत आने वाले ले, रिकी भुई, ट्रिस्टन स्टब्स, अक्षर पटेल, कुछ ऐसा होगा दोस्तों बैटिंग ऑर्डर। यहाँ से देखते हो तो डेविड वार्नर दोस्तों जिन्होंने ट्वेंटी नाइन रन बनाया लास्ट मैच में, बढ़िया प्लेयर रहेंगे, मस्ट पिक प्लेयर रहेंगे। और देखोगे तो recently T twenty world cup भी आने वाला है और ये विराट कोहली देखना है, ये इनका परफॉर्मेंस वर्ल्ड कप सीजन में अच्छा हो जाता है तो डेफिनेटली मस्ट पिक है, सेफ है, टीम में रख लो। मिचेल मार्श चार ओवर डाला, इंपॉर्टेंट हो जाता है और कैप्टन भी बन जाते हैं, क्योंकि देखो चार ओवर दे रहा है आपको और क्या चाहिए, चार ओवर बॉलिंग से देगा, बैटिंग भी करेगा। अगर एक बॉलर इंक्लूड होता है बात अलग है, अदरवाइज चार ओवर देगा तो आपके लिए कैप्टन डिफॉल्ट दिख रहा है मुझे, ओपनिंग प्लस बैटिंग। अगर वेन्यू भी देख लेते हो डेविड वार्नर का पैंतीस का एवरेज है, बट हाँ तीन ही इनिंग्स है, बहुत ज़्यादा इनिंग्स नहीं है इनका। आ, और यहाँ पे इनिंग्स वाइज 41 का एवरेज होता है फर्स्ट इनिंग्स में, सेकंड इनिंग्स में 38। मिचेल मार्श जो कैप्टनसी करेंगे ऑस्ट्रेलिया के लिए, इस वेन्यू में एक इनिंग्स में 35 रन, अच्छे ऑप्शन रहेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट रहेगा। लास्ट ईयर इन्होंने नौ मैच में 20 ओवर 12 विकेट प्लस 128 रन भी था, बढ़िया ऑप्शन रहेंगे। शे होप मुझे समझ नहीं आया ये क्यों खेल रहे हैं, बट शायद इनके पास ऑप्शंस नहीं है, नोकिया नहीं आने तक। वन डाउन बैटिंग करेगा और देखो फिफ्टी फिफ्टी कॉल है शे होप, टेक्निकली साउंड बैटर है, बट आ, मुझे लगता है कि एक टाइम के बाद टी ट्वेंटी में जाके ये रुक जाते हैं, स्टक हो जाते हैं बड़े शॉट्स के लिए, और ये वेन्यू बहुत छोटा वेन्यू नहीं है। ऋषभ पंत विकी सेक्शन में not a bad choice, definitely आप अपनी टीम में रख सकते हो। एटीन रन बनाया 2022 में, 14 मैच में 340 रन, 31 का एवरेज से, डिसेंट ऑप्शन है। दो इनिंग्स 98 का एवरेज से 98 रन है इनका। रिकी भुई तीन रन बनाए टी ट्वेंटी में 62 मैच 33 एवरेज, 1400 प्लस रन है, अच्छे ऑप्शंस है। बट फिलहाल के लिए देखो मैं स्मॉल लीग के रिस्पेक्ट में सोचूंगा तो मैं फिलहाल ना ही रिकी भुई को लूँगा, ना ही मैं ट्रिस्टन स्टब्स को लेने वाला हूँ। और ट्रिस्टन स्टब्स एक फिनिशर है, साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी में बहुत अच्छा फिनिश किया। बैट फर्स्ट डिफेंशियल आप रोटेट करके यूज़ कर सकते हो अगर आप चाहो, बट ओपोनेंट के पास यूजी है, अश्विन है, तो दिमाग से तो बॉल डाल देगा स्पिनर और इस ये फंस सकता है। अक्षर पटेल फॉर में मैचअप नहीं है, कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाओ, बट ये वैल्यू बैटिंग से तो दे ही सकता है ना, तो इस रीज़न से as a player if you want try कर सकते हो अपने टीम में, not a bad choice. और अगर देखते हो दोस्तों इस वेन्यू में इन्होंने इससे पहले दो इनिंग्स में सिर्फ सात ओवर में एक विकेट निकाला, कुछ खास किया नहीं है, ना बैट ना बॉल, तो कैप्टनसी तो मत ही बनाओ, रोटेट करके यूज़ कर सकते हो। लास्ट ईयर अच्छा नहीं था, चौदह मैच में सिर्फ ग्यारह विकेट था, बट बैटिंग से two eighty three run. Sumit Kumar दो ओवर विकेट जीरो है दोस्तों, दो रन। अभिषेक पोरेल ने बत्तीस बनाया लोअर ऑर्डर में, बट हर मैच में ऐसा पॉसिबल नहीं है दोस्तों।
Kuldeep Yadav yes as a player back करना दोस्तों मस्ट भी प्लेयर है, चार ओवर दो विकेट विकेट निकाल लेंगे। लास्ट मैच में बहुत अच्छा बॉल डाल रहा था, सही में बोलूँ, इस वेन्यू में चार इनिंग्स में सिर्फ दो विकेट है, स्टिल मैं बैक करूँगा। खलील अहमद बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेथ आएगा, रन कंसीड करेगा बट डेथ में हमें विकेट चाहिए और विकेट निकाल के दे सकता है। इस वेन्यू में एक इनिंग चार ओवर में एक विकेट। ईशांत शर्मा इस वेन्यू में चार इनिंग्स में चार विकेट, बहुत ही एक्सपीरियंस है, शायद ना अकेले खेलता है तो ग्रैंड लीग चॉइस रहने वाला है। ओपनिंग बॉलिंग खलील, ईशांत और मिचेल मार्श करते हुए आपको दिखेंगे और यहाँ से डेथ में सुमित, खलील और मिचेल मार्श आपको करते हुए दिखेंगे। खलील आपको अगर दिखोगे एक बार सत्रह उन्नीस बढ़िया ऑप्शन रहेंगे दोस्तों एज अ प्लेयर, और स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट, दो ओवर डेथ में आएगा वो वाइटल है। Mitchell Marsh captain vice captain option रहेंगे इस मैच में। Axar Patel as a just player low not cap VC. Kuldeep Yadav must be player रहेंगे जिन्होंने आठ दस बारह चौदह, अक्षर ने मिडल ओवर डाला, कुलदीप भी मिडल ओवर डाला। बेसिकली इस मैच में पावर प्ले में डाल सकता है बटलर को, बट वहाँ पे ओपोनेंट से यशस्वी भी है जो काउंटर कर देगा। पृथ्वी शॉ, ललित यादव और कई प्लेयर्स यहाँ पे है। मुकेश कुमार के आने के चांसेस है जिन्होंने लास्ट ईयर दस मैच में सात विकेट, बट इंटरनेशनल क्रिकेट में रिसेंटली इंडिया के लिए दोस्तों बहुत अच्छा डेट डाला, यॉर्कर डाला, वाइड यॉर्कर डाला, बढ़िया डिफेंशियल होंगे। चेकआउट कर सकते हो दोस्तों इन प्लेयर्स को। पावर प्ले में अगर देखो, sorry players battle, David Warner versus Chahal, 94 ball में 155, कितना ठोका है देखो, सिर्फ दो बार आउट किया, इतना तो चलता है दोस्तों, इतना तो चलेगा। आ, आ, यहाँ से देखोगे तो संदीप ने दो बार आउट किया, चौहत्तर बॉल में इतना तो चलेगा। अश्विन ने पांच बार आउट किया बट 148 बॉल में टी ट्वेंटी के रिस्पेक्ट में चलता है। हाँ, बोल्ट के खिलाफ 82 बॉल में सिर्फ 77 रन और तीन बार आउट है, तो यहाँ पे थोड़ा सा रन रोका है बोल्ट ने, थोड़ा दिक्कत होता होगा। पृथ्वी शॉ वर्सेस देखोगे तो मैचअप, चार बार बोल्ट ने आउट किया और हाँ आप सबको पता है दोस्तों बोल्ट और लेफ्ट आर्म पेसर बहुत दिक्कत देता है पृथ्वी शॉ को, शायद ये खेले भी ना। अश्विन ने भी आउट किया, चहल ने भी आउट किया, चहल के खिलाफ रन भी बनाया। अक्षर पटेल वर्सेस चहल ने तीन बार आउट किया और रन देखो तीस में बयालीस, ये तीन बार आउट किया है बोल्ट ने, ये डेथ में बैटल होगा। दो बार अश्विन ने आउट किया और बीस बॉल में सिर्फ आठ रन, तो ये बहुत वाइटल हो जाता है मेरा हिसाब से बोल्ट इस मैच में। ग्रैंड लीग कैप्टन भी बना लो। मिचेल मार्श वर्सेस चहल एक बार, बोल्ट इकतीस बॉल 43 आउट ही नहीं हुआ, अश्विन ने एक बार आउट किया। मार्श अच्छा खेलता है और चहल एज अ प्लेयर भी अच्छा मुझे लग रहा है। ऋषभ पंत चहल ने इक्यावन बॉल में तिहत्तर, बहुत पिटाई किया, एक बार आउट, बट अभी ये इंजरी से बैक कर रहे हैं, देखना पड़ेगा कैसे खेलते हैं। संदीप ने एक बार आउट किया चौबीस बॉल तेईस रन। आ, संदीप आपको एक ऐसा प्लेयर है जो समहाउ एक आधा विकेट निकाल के चले जाते हैं दोस्तों, एक विकेट तो निकाल ही लेते हैं। साइन ही हुआ, कई प्लेयर्स है यहाँ पे। शे होप, चहल ने दो बार आउट किया, सोलह बॉल पच्चीस रन देते हुए शे होप को, और बोल्ट ने पांच बार। बोल्ट बहुत बहुत ज़्यादा मैचअप है, बोल्ट को कैप्टन बना सकते हो इस मैच में, बहुत कंडीशन बना सकते हो, अच्छे प्लेयर है, विकेट तो निकाल लेता है। लास्ट मैच में भी सेकंड इनिंग्स में दो निकाला। वार्नर इकतालीस का एवरेज है, ग्रैंड लीग कैप्टन, इकहत्तर का पंत का एवरेज है, बट इस मैच में मैं कैप्टन नहीं बनाऊंगा, थोड़ा स्टेबल होना पड़ेगा उनको। उसके बाद शॉ का एवरेज कम है, मार्श कुछ ऐसा।
Leading wicket taker Ishan 44 over में 13 विकेट 12 इनिंग्स में, अच्छा डिफरेंशियल रहेंगे। अक्षर ने 14 इनिंग्स में देखो सिर्फ 12 बार आउट किया, 12 विकेट मिला। 8 इनिंग्स में 8 कुलदीप का, बट कुलदीप अभी कुछ अलग ही दिख रहे हैं। नोकिया है नहीं, खलील 5 में 4, मुकेश 1 में 2, Mukesh differential ball first. Head to head last year R R one ninety nine for four, Buttler, Jaiswal, Shimron Hetmyer तीनों का रन था, और ट्रेंट बोल्ट का, चहल का। देखो ये दो नाम आपको दिख भी रहा है यहाँ पे, और इनका यहाँ पे भी दोस्तों परफॉर्मेंस है, बढ़िया प्लेयर रहेंगे दोस्तों इस मैच में। संदीप एक विकेट, डीसी चेस नहीं कर पाया, डेविड वार्नर पैसर, ललित 38, मुकेश ने दो विकेट निकाले थे दोस्तों, दिल्ली बॉल फर्स्ट करते हुए, Kuldeep Rovman one wicket each. उससे पहले 2022 में आरआर ने 160 फॉर 6, अश्विन ने 50, देवदूत ने 48, best bowler Trent Boult, Chahal one wicket, DC chase कर गया, Mitchell Marsh 89, David Warner 52। DC का अच्छा करने के लिए मिचेल मार्श का चलना बहुत ज़रूरी है। अब चलते हैं हम लोग फटाफट से दोस्तों ड्रीम इलेवन टीम में। लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को भी शेयर करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड करूंगा। तो चलते हैं दोस्तों ड्रीम इलेवन टीम। दोस्तों फिलहाल जो मेरा ड्रीम इलेवन का टीम रहेगा ना, उसमें बटलर रहेंगे, वाइस कैप्टन संजू सैमसन रहेगा, शे होप को हम लोग रोटेट कर सकते हैं। एग्जैक्ट सेम इलेवन खिलाया डीसी, तो मे बी ट्राई करो अगर आपको लग रहा है वन डाउन करेगा। और बिकॉज ऑफ दिस मैं ऋषभ पंत को नहीं लिया। डेविड वार्नर हमारे पास रहेंगे, यशस्वी रहेंगे, कैप्टन मिचेल मार्श बहुत सेफ है। अक्षर पटेल देखो इनका हेड टू हेड मैचअप इतना खराब है, स्टिल मैंने इसको टीम में ट्राई किया, कैप बीसी नहीं बनाऊंगा। पराग को लिया क्योंकि टू डाउन कर रहा है और दोस्तों ये फील्डिंग से भी वैल्यू दे देगा। ट्रेंट बोल्ट हमारे पास यूजी चहल, कुलदीप यादव। देखो यहाँ पे ना मैं खलील अहमद को ऐड करूंगा, अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है यहाँ से ड्रॉप करके खलील अहमद ऐड हो जाएगा, एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट मुकेश खेला तो मुकेश भी हम लोग ऐड कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए ये रहेगा मेरा दोस्तों टीम, और इस मैच के साथ अगले मैच के जो कवरेज रहेंगे, अपडेट रहेगा और डेमो टीम शेयर होगा टेलीग्राम पे। जुड़ना है आपको टेलीग्राम, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेंगे। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। Thank you.